Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग बात करेंगे कि जाने अनजाने उस गलती के बारे में जो मदर्स से हो जाती है। मदर्स आज 95% लोगों में मैंने प्रैक्टिकली भी कुछ चीज़ें देखी हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मदर्स कभी-कभी क्या करती हैं कि जब वो फ्रस्ट्रेट हो जाती हैं तो वो अपना फ्रस्ट्रेशन अपने बच्चों पे निकाल देती हैं अनजाने में ही। और फ्रस्ट्रेशन निकालने के बाद अगर वो बच्चों पे हाथ उठा देती हैं या फिर उन्हें कुछ बोल देती हैं कड़वी बातें, और लेकिन एक टाइम के बाद, एक घंटे के बाद उनको या 2 घंटे के बाद फिर उनको बहुत पछतावा होता है। तो ये फ्रस्ट्रेशन एक तरह से वो बच्चों की गलती पे नहीं, वो एक्चुअली कभी-कभी हम लोग अपना ही फ्रस्ट्रेशन उतार रहे होते हैं, अपना गुस्सा उतार रहे होते हैं। तो इसी टॉपिक पे आज हम लोग बात करेंगे, लेकिन उसके पहले मैं दो बातें आप लोग के सामने रखना चाहती हूँ। फ्रेंड्स, क्या लगता है वुमन जो शादी के पहले पेरेंट्स के साथ बिल्कुल निश्चिंत, बिना किसी जिम्मेदारी को उठाए बिल्कुल आराम से रहती है, जहाँ वो अगर थोड़ा सा कुछ भी काम भी करती है तो उसके पेरेंट्स उसको अपने पास बुलाते हैं और बोलते हैं कि हाँ बेटा, शायद अब थक गई होगी, थोड़ा सा आके पास बैठ जाओ। और एक अलग रोल जो वो शादी के बाद निभाती हैं। अब वुमन जो शादी के बाद काफ़ी कुछ घर वालों के सपोर्ट से सीखती हैं और कुछ वो अपने ही सम्मान, अभिमान, हर चीज़ को सामने रखते हुए, देखते हुए चीज़ों को मैनेज करती हैं और हर रिश्ते को बहुत ही अच्छे ढंग से निभाती हैं। लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसी सिचुएशंस बन जाती हैं जब वो परेशान हो जाती हैं मेंटली और उनको वो कोई रास्ता नहीं दिखता सिवाय इसके कि अगर कुछ उनके माइंड में चल रहा है तो वो अपना गुस्सा या वो अपना फ्रस्ट्रेशन अपने बच्चों पे निकाल देती हैं, क्योंकि उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता है। बच्चे ही हैं हमारे सामने, बच्चे ही दिखते हैं उनको, तो वो बच्चों पे ही हाथ उठा देती हैं या बच्चों से ही दो चार कड़वी बातें बोल देती हैं और इस तरह वो अपना गुस्सा, अपना फ्रस्ट्रेशन बच्चों पे निकाल देती हैं, जबकि कभी-कभी उस समय बच्चों की गलती नहीं होती है। फ्रेंड्स, हम लोग इतना रिलेशन सबके साथ, अब वुमन, हर वुमन को पहले मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ कि वो अपने आप को कमज़ोर नहीं समझे, वो बहुत स्ट्रांग है। वो स्ट्रांग है तभी वो इतने रिलेशन इतने अच्छे से निभाना, लोगों की देखभाल करना, हर चीज़ को इतने अच्छे से मैनेज कर लेती है, घर से लेके बाहर तक।
लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है, ये मेरा फैमिली के लिए मैसेज है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि घर का काम करते करते या बाकी चीज़ें देखते देखते mother अ वुमन कभी-कभी इतनी परेशान हो जाती है जब उसे लगता है मेंटली वो पूरी थक चुकी है, उसके पास किसी का सपोर्ट नहीं है, किसी का केयर नहीं है, और वो अपना फ्रस्ट्रेशन बच्चों पे निकालती है। तो पहले तो मैं मदर्स को बोलना चाहूँगी कि अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप ऐसा बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि इस पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड बच्चों के साथ ही हमारा रिलेशन ऐसा होता है, जब बच्चे इस दुनिया में नहीं आते हैं तभी से हम उन लोगों से पूरी तरह से जुड़ जाते हैं। और एक बच्चे ही होते हैं जिनके बिना बोले हमें पता चल जाता है कि उनको भूख कब लगी है। उनके बिना बताए हमें पता चल जाता है, इस बात का एहसास होता है कि मेरा बच्चा आज दुखी है, शायद आज उसे कोई बात बुरी लगी है, परेशान से हो जाते हैं। तो प्लीज़ इस ऑडियो के थ्रू मैं एक मैसेज देना चाहती हूँ कि कहीं ना कहीं फैमिली को भी एहसास होता है जब मदर्स अपने फ्रस्ट्रेशन को बच्चों पे निकाल रही होती हैं, तो प्लीज़ उन्हें सपोर्ट करें। मदर्स को भी केयर चाहिए होती है। अगर एक दूसरे को हम लोग सपोर्ट करेंगे तो मुझे लगता है ज़रूर 50% फैमिली अगर सपोर्ट करेगी तो मदर्स को बहुत हेल्प होगी और वो अपने बच्चों पे अपना फ्रस्ट्रेशन किसी भी चीज़ को लेके बिल्कुल नहीं निकालेंगे, बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे। क्योंकि कहीं ना कहीं फैमिली में ही ऐसा माहौल बनता है, ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाता है कभी-कभी नहीं चाह के, जिससे मदर्स परेशान हो जाती हैं, थक जाती हैं, हार जाती हैं और परेशान होके वो बच्चों के साथ मिसबिहेव करने लगती हैं। तो प्लीज़ अगर फैमिली का केयर, फैमिली का सपोर्ट अगर मदर्स को मिलेगा तो definitely I can say very easily वो इन चीज़ों से बाहर आएंगी और वो ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगी। और ये मेरी भी रिक्वेस्ट है मदर्स को कि अगर कभी भी आप फैमिली या कुछ भी परेशान हो रहे हैं तो प्लीज़ उस समय सिर्फ ये सोचिए कि हमारा बच्चा का हमारा रिलेशन जब बच्चा हमारा इस दुनिया में नहीं आया था तब से है, तो हर रिलेशन को इतने बखूबी हम लोग निभा लेते हैं अपने लाइफ में। तो अब हमारे बच्चों के साथ जब हमारे रिलेशन की बारी है तो हम क्यों नहीं उन्हें टाइम देंगे, क्यों नहीं उन्हें समझेंगे, क्यों हम अपना गुस्सा उन पे निकालें बिना किसी बात के।
तो it's a humble request to all the mothers, जितनी भी मदर्स सुन रही हैं, कभी भी गुस्से में आके परेशान होके, परेशानी आती होगी, मुश्किलें भी आती होंगी, फ्रस्ट्रेशन होता भी होगा, लेकिन फिर भी मेरी काइंडली रिक्वेस्ट है, थोड़ा रिलैक्स करिए। उस समय अपने आप को आप लोग टाइम दीजिए प्लीज़। ये गलती बिल्कुल मत करिए कि कुछ हुआ फैमिली में, बच्चा सामने दिख गया, बच्चे के ऊपर फ्रस्ट्रेशन निकाल दिया, क्योंकि आपको पता भी नहीं चलेगा और धीरे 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 ये चीज़ें इम्पैक्ट इतनी ज़्यादा कर जाएंगी कि बच्चा एक समय ऐसा आएगा कि आपसे पास आने के बजाय आपसे दूर हो जाएगा। ये समय है बच्चों को अपने करीब लाने का, अपने पास लाने का, उनका साथ देने का, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा केयर करने का, पैम्पर करने का। आज का इतना ही मैसेज है। बहुत जल्दी ही मैं अपने नेक्स्ट ऑडियो के थ्रू आऊँगी। Thank you so much.